हाय ट्वेल्थीज, तो हम retirement चैप्टर कर रहे थे और retirement में हमने उसका मीनिंग और न्यू पीएसआर निकालना और गेनिंग रेशियो निकालना सीख लिया था। अब इस वीडियो में हम Goodwill का ट्रीटमेंट करना सीखेंगे, यानी कि ट्रीटमेंट ऑफ Goodwill, किस तरीके से Goodwill को ट्रीट किया जाता है और रिटायरिंग पार्टनर को किस तरीके से Goodwill दी जाती है। तो स्टार्ट करते हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं ट्रीटमेंट ऑफ Goodwill. देखिए, ट्रीटमेंट ऑफ Goodwill का जैसे कि तीन केसेस हैं, Appeared का, Valued का और रेज्ड का। Appeared Valued जो कि हमने चेंज इन पीएसआर के केस में, एडमिशन के केस में किया, सेम वैसे ही रहता है, थोड़ा सा चेंजेस है वो सीखेंगे। रेज्ड retirement में ही आया है तो इसमें इस पे मतलब लाइक इसी एडिशन से इसमें डाला गया है, तो आपको इसे ध्यान से समझना पड़ेगा क्योंकि पेपर में ये आ सकता है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Appeared से। Appeared goodwill कौन सी होती है? Appeared goodwill वो होती है जो बैलेंस शीट में कहाँ शो हो रही होती है, आपके एसेट साइड। एसेट साइड का मतलब है डेबिट बैलेंस होता है उसका। तो Goodwill अगर Appeared हो रखी हो बैलेंस शीट में तो उसका जितने पार्टनर्स हैं, यानी कि ओल्ड पार्टनर के ओल्ड पीएसआर में वो राइट ऑफ कर दी जाती है। तो इस केस में हम जनरल एंट्री क्या पास करते हैं, हम जनरल एंट्री पास करते हैं कि जितने ओल्ड पार्टनर्स हैं कैपिटल अकाउंट उनका डेबिटेड टू Goodwill अकाउंट, क्योंकि Goodwill को क्रेडिट करके राइट ऑफ किया जाता है, क्योंकि वो एसेट है तो उसका बैलेंस क्या होगा, डेबिट होगा। राइट ऑफ करने के लिए हम उसे क्रेडिट करते हैं और जितने पार्टनर्स हैं उनको डेबिट कर देते हैं, किस रेशो में, ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। ठीक है, तो अब इसका एक छोटे से एग्जांपल के थ्रू समझाती हूँ। लाइक ए बी सी तीन पार्टनर है, उनका रेशो वन इज टू वन दे रखा है और Goodwill Appeared हो रखी है सपोज थर्टी थाउजेंड। तो इस केस में हम एंट्री किस तरीके से करेंगे, हम एंट्री करेंगे Goodwill को राइट ऑफ करना है ना, तो Goodwill अकाउंट को क्या कर देंगे हम, क्रेडिट कर देंगे। कितने से, फुल थर्टी से। पार्टनर कितने हैं, ए बी सी। अब कोई भी रिटायर हो रहा हो, ए रिटायर हो रहा है, बी हो रहा है, सी हो रहा है, कोई मतलब नहीं है क्योंकि ये तीनों पार्टनर्स में राइट ऑफ की जाएगी। तो ए का, बी का, सी का कैपिटल अकाउंट किस रेशो में, इनके ओल्ड पीएसआर में। तो ओल्ड पीएसआर इक्वल है तो टेन टेन थाउजेंड रुपीज़ इनको राइट ऑफ कर दिए जाते हैं, इनको डेबिट कर दिए जाते हैं Appeared के केस में। अब हम Valued का केस करेंगे। देखिए Valued का केस में आपको दो सिचुएशन फेस करने को मिल सकती हैं। Valued के केस में आपके दो सिचुएशन कौन सी होती है। सबसे पहले होता है कि गेन गेन जो होता है वो ऑल पार्टनर गेनिंग में हो और इसमें हो कि वन और मोर पार्टनर सेक्रीफाइस भी कर रहे हो, तो दो केसेस हम लोगों को समझ में आते हैं कि या तो किसी के जाने पे हम सारे बेनिफिट उठा रहे हैं या किसी के जाने से, यानी कि कोई पार्टनर अगर रिटायर हो रहा है तो एक पार्टनर तो गेन में है लेकिन दूसरा सेक्रीफाइस में है। तो ये अब हम सीखेंगे इसमें जनरल एंट्री क्या पास होती है। देखिए जनरल एंट्री सेम ही रहती है। जनरल एंट्री होती है हमारी gaining partner account debited to retiring partner, retiring partner capital account, यानी कि जितने पार्टनर गेन कर रहे हैं उनके अकाउंट को डेबिट करते हैं, रिटायरिंग पार्टनर के कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करते हैं, क्योंकि जो भी पार्टनर रिटायर होके जा रहा है अब हमें उसके जितनी Goodwill Valued हो रही है उसमें उसका हिस्सा देना है, क्योंकि आज के बाद वो हमारा पार्टनर नहीं रहेगा। तो अब तक की जो मेहनत है that is Goodwill, उसमें उसका जितना हिस्सा बनता है हम दे देंगे। कौन देगा? जो पार्टनर गेन कर रहा है, यानी कि उसके जाने से जिसको बेनिफिट हो रहा है वो देगा। ठीक है, इस केस में हो सकता है कि एक आधा पार्टनर सेक्रीफाइस भी करे, तो जो भी अगर पार्टनर सेक्रीफाइस करता है तो उसको भी हम उस समय पे Goodwill कंपेंसेट कर देते हैं। तो जो भी सेक्रीफाइसिंग पार्टनर होगा उसके अकाउंट को भी हम क्या कर देते हैं, क्रेडिट कर देते हैं। तो ये केसेस रहते हैं। अब एक एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको आगे समझते हैं। देखो ए बी सी तीन पार्टनर लेते हैं, सेम जो मैंने अभी लिया था, one is to one is to one उनका रेशियो है और Goodwill आप मानो Valued है सिक्सटी थाउजेंड। कितनी है? सिक्सटी थाउजेंड। Appeared का केस हो गया हमारा। Goodwill Valued है सिक्सटी थाउजेंड और सपोज कीजिए सी रिटायर हो रहा है, ठीक है, तो एंट्री क्या पास होगी? सी के रिटायर होने पे Goodwill में सी का शेयर कितना है, सबसे पहले सी का शेयर फाइंड आउट करेंगे। तो सी शेयर इन Goodwill कितना है, सिक्सटी थाउजेंड का one third, that is twenty thousand rupees. तो यानी कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ मिलने चाहिए किसको, सी को। कौन देगा? गेनिंग पार्टनर देंगे, यानी कि कंटिन्यूइंग पार्टनर देंगे अगर वो गेन कर रहे हैं। अब इस केस में इनका न्यू पीएसआर क्या है, न्यू पीएसआर है वन इज टू वन। हमें गेनिंग रेशो निकालना है। गेनिंग रेशो का फॉर्मूला होता है न्यू माइनस ओल्ड, लेकिन ये क्योंकि न्यू पीएसआर का फर्स्ट केस है retirement में कि अगर आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन नहीं गिवन तो जो न्यू पीएसआर होता है वही आपका क्या होता है, गेनिंग रेशो होता है। तो इस केस में अगर आप गेनिंग रेशो नहीं भी निकालोगे या आप एक बार निकाल के देखना वन इज टू वन ही आएगा। तो ये केस वो है फर्स्ट केस जिसमें कुछ भी इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं होती, तो न्यू पीएसआर ही हमारा गेनिंग रेशो होता है। तो अब ए और बी दोनों ही गेन कर रहे हैं, तो ए का और बी का दोनों का कैपिटल अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। किससे, किसको मिल रही है Goodwill? सी को, तो सी के कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे। कितने से सी को मिलनी चाहिए? ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। गेनिंग रेशो क्या है? न्यू पीएसआर ही उनका क्या है, गेनिंग रेशो है, तो gaining ratio one is to one है। ट्वेंटी थाउजेंड को वन इज टू वन में डाला, that is ten thousand and ten thousand, तो ये उन्हें Goodwill मिल जाएगी। अब एक केस करेंगे जिसमें एक पार्टनर सेक्रीफाइस भी कर रहा होगा। तो अब हम करेंगे Goodwill का Valued केस, जिसमें हम एक पार्टनर जो होगा वो सेक्रीफाइस कर रहा होगा और एक पार्टनर जो है वो गेन कर रहा होगा। कब? जब एक पार्टनर रिटायर होता है। तो इस केस में सबसे पहले आपको जनरल एंट्री पता होनी चाहिए। जनरल एंट्री क्या होती है? Gaining partners capital account debited to retiring partner, और अगर कोई सेक्रीफाइस कर रहा है तो टू सेक्रीफाइसिंग पार्टनर, यानी कि उसके कैपिटल अकाउंट को भी हम क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। एक एग्जाम्पल लेते हैं, एबीसी पार्टनर है, थ्री टू वन उनका रेशो गिवन है, Goodwill Valued है थर्टी और न्यू पीएसआर गिवन है one is to two between A and B, क्योंकि सी तो रिटायर हो रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले इस केस में हमें एंट्री पता है, ठीक है, गेनिंग टू रिटायरिंग पार्टनर होती है, लेकिन हमें गेन निकालना पड़ेगा। गेन निकालने के लिए हमें गेनिंग रेशो निकालना पड़ेगा। गेनिंग रेशो क्या होगा? गेनिंग रेशो का फॉर्मूला होता है न्यू माइनस ओल्ड। क्योंकि हमें न्यू पीएसआर गिवन है तो समझ लो जब भी, भी न्यू पीएसआर गिवन हो आपको गेनिंग रेशो निकालना ही निकालना है। ए और बी का गेनिंग रेशो क्या होगा? New minus old, new ratio है one by three and two by three, old ratio था three by six and two by six. अब इसका एलसीएम लेंगे, सॉल्व करेंगे, टू माइनस थ्री अपॉन में six that is minus one upon में सिक्स, और इस केस में आ जाएगा फोर माइनस टू अपॉन में six that is two by six. तो इस केस में कौन गेन कर रहा है? गेन कर रहा है सिर्फ बी, और सेक्रीफाइस कौन कर रहा है? सेक्रीफाइस कर रहा है ए, यानी कि ए को भी हम Goodwill देंगे। सबसे पहले हमारी एंट्री क्या होनी चाहिए? हमारी एंट्री होनी चाहिए गेनिंग पार्टनर। गेनिंग पार्टनर इस केस में है बी, तो बी का कैपिटल अकाउंट करेंगे डेबिट। किसको मिलनी चाहिए Goodwill? एक तो रिटायरिंग पार्टनर तो है ही सी, और कौन है? और है ए जो Goodwill सेक्रीफाइस कर रहा है। तो अब सी का शेयर कितना है? थर्टी में सी का शेयर वन बाय सिक्स कितना हुआ? थर्टी थाउजेंड का one by six five thousand, यानी कि सी लेके जाएगा फाइव थाउजेंड। अब ए को कितना मिलना चाहिए? ए का भी वन बाय सिक्स से ए सेक्रीफाइस कर रहा है, तो थर्टी थाउजेंड का वन बाय सिक्स हुआ फाइव थाउजेंड। फाइव और फाइव कितने हो गए? टेन थाउजेंड बी देगा। और अगर आप ये चेक कर सकते हो कि टेन थाउजेंड ही आए, थर्टी थाउजेंड का टू बाय सिक्स जब आप करोगे तो वो कितना आएगा? टेन थाउज़ेंड आएगा। तो बी के कैपिटल अकाउंट को हम यहाँ डेबिट करेंगे क्योंकि बी गेन कर रहा है एक तो सी के जाने से भी और एक ए के शेयर कम होने से भी, तो दोनों को हम क्रेडिट कर देंगे और बी को इस केस में हम डेबिट कर देंगे। तो ये Goodwill का सिंपल केस थे जब हम Goodwill Appeared का केस करा और अभी हमने करा जिसमें Goodwill Valued के केस में अगर कोई पार्टनर सेक्रीफाइस कर रहा हो तो एंट्री क्या होती है।